राम राम गायज कैसे हैं आप सब तो देखिए मैंने पहले बताया है कि मेरा चैनल सिर्फ घर से रिलेटेड है घर को सजाना इसमें कोई मुश्किल आजाए तो उन्हें आसान बनाना एंट गार्डनिंग का बालकनी को सजाना छोटे मोटे बहुत जादा बड़ा गार्डन त तो मेरे को गार्डनिंग का पहले से शौक है तो बस यह थोड़ थोड़ जानकारियां जो मतलब मेरे को अच्छी लगती है जो मेरे साथ मतलब यूज कर चुकी हो जिनको लाम हानी वह सब मैं शेयर करूंगे आपके साथ कि यह काम करना है तो इसके साथ यह बेनिफिट लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता मेरे तीन चैनल पहले भी है लेकिन मैं सोचते हूं कि लोगों तक मेरे जो मैं काम करती हूं मेरे बताय हो इन उसके होते हैं सारे जितने भी टिप्स होते मेरे बताय होए होते हैं मतलब मेरे यूज किये होते हैं ताकि मैं अपनी जो मेरे साथ प्रॉफिट लॉस जो भी हुआ है वो मैं आप लोगों तक शेर कर सकों तो आज मैं कार्णिंग का तो मैं नहीं लेकर आई बट किचन में बर्तन साफ कर दी थी तो देखी मसद क्या हुआ अब यह सिंक देखे ऐस तरह से भर गया है आपके साथ भी प्रॉब्लम आती होगी अगर नहीं भी आती वाई देवे मालो आज है सोचके चलो तो इसको कैसे खोलो गया आप तो क्या करोगे इसके लिए मैं किसी उसको बुलाओं साफ करने वाले को तो अभी रात हो चुके नह होती रहती है देखिए यह ग्लास लेना है आपने कि मिरसा जब भी होता है मैं अभी कुछ दिन पहले मेरा व्लॉग हो गया था मैं रिष्टेदार आए हुए थे बल्कि वह चंबित होगी कि डीदी ऐसे भी खोला जा सकता है से मैंने का हां जी मैं ऐसे ही खोलती हूं तो ब किस कुछ फस गया तभी रुका है बस इस तरह करना आपने प्रेशर देना है इसको पानी गया इसका बस चाहत बार मार ओगे अब थोड़ा पर मुश्किल होगी उतना ही थोड़ा ज्यादा मार लेना इसको ग्लास को बस हो गया यह देखिए कितने चीज़ साफ हो गया तो बहुत इस ग्लास को आप दोलीजिए और इसे साफ कर दीजिए तो इसमें पर गच्छ तो तक चैनल सब्सक्राइब करने का दिए कर दीजिएगा और नहीं कर दा तो भी कोई बात नहीं थांक्स पर वाचिंग माई चैनल